देखिए, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं vedanta के बारे में और साथ ही साथ बात करेंगे हिंदुस्तान जिंक के बारे में। कुछ न्यूज़ है जिस कारण से दोनों शेयर बहुत तकड़े हमें तेज़ी से भागते हुए दिखाई दिए। और देखिए, vedanta का अगर देखें तो आज इसने ब्रेकआउट भी कर दिया है। तीन सौ पच्चीस रुपये का इसका जो रजिस्टेंस था उसको इसने तोड़ दिया है और अब आज इसने क्लोजिंग दी है तीन सौ तैंतीस रुपये सत्तर पैसे पर, दो दशमलव नौ पाँच परसेंट, मतलब लगभग लगभग तीन परसेंट की तेज़ी के साथ। और अब देख लेते हैं देखिए हिंदुस्तान जिंक को, तो हिंदुस्तान जिंक जो है तीन सौ छिहत्तर पर हमारा ये बंद हुआ है आज और चार परसेंट की इसने तेज़ी आज दिखाई है। दरअसल जो न्यूज़ है वो इसी के रिगार्डिंग है, लेकिन इसका जो है सीधा संबंध होता है vedanta के साथ हिंदुस्तान जिंक का, क्योंकि हिंदुस्तान जिंक में vedanta की पैंसठ परसेंट की हिस्सेदारी है। तो इसलिए जो न्यूज़ इसकी थी गुड न्यूज़, उसके कारण हमें vedanta भी भागता हुआ दिखाई दिया। और आप अगर इसके देखें तो खुला तो नीचे ही था ये, जब मार्केट ओपन हुआ नीचे था, लेकिन फिर बंद होते होते बहुत ऊपर पहुंच गया ये, चार परसेंट की तेज़ी के साथ ऊपर बंद हुआ। और इसके रिटर्न की अगर हम बात करें तो देखिए एक महीने में चौदह परसेंट रिटर्न दिए हैं इसने, एक साल में दिए हैं पंद्रह परसेंट के, और अगर हम मैक्सिमम देखें तो रिटर्न दिए हैं तीन सौ नौ परसेंट के अभी तक। तो काफ़ी अच्छे रिटर्न दिए हैं इसने। देख लेंगे कौन सी वो न्यूज़ है, क्या कारण है जिस कारण ये दोनों ही शेयर हमें भागते हुए दिखाई दिए हैं। लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। समय-समय पर शेयर मार्केट की जो भी न्यूज़ है आपको एकदम मिल जाती है यहाँ पर, तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। चलिए चलते हैं और देखिए वो न्यूज़ देखने से पहले हम देख लेते हैं एक शानदार न्यूज़ ये भी है कि देखिए पहली बात यह है कि हम सभी जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं सभी इन्वेस्टर हैं, तो सबके लिए एक गुड न्यूज़ है कि आपने भारत पे के बारे में सुना होगा, उसी का एक ये बारह परसेंट, ट्वेल्व परसेंट क्लब है जिसमें कि आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और इसमें इन्वेस्ट करके आप बारह परसेंट तक रिटर्न कमा सकते हैं। तो बहुत शानदार रिटर्न होते हैं बारह परसेंट के। सबसे अच्छी बात यह है कि सिर्फ आप इसमें इन्वेस्ट ही नहीं कर सकते, बल्कि आप अगर कर्जा यहाँ से लेना चाहते हैं, लोन लेना चाहते हैं, तो वो भी आपको यहाँ मिल जाता है बारह परसेंट पर। और देखिए ये सेबी रजिस्टर है, तो डरने वाली भी कोई बात नहीं है। इसकी जो भी अर्निंग होती है आपकी पर डे के हिसाब से आपके पोर्टफोलियो में आ जाती है वो, और पर डे अपडेट होता है। तो इसमें आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं ऐप को, और सिर्फ दो मिनट में अपना अकाउंट आप ओपन कर सकते हैं। और ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, मुझे चीज़ अच्छी लगी तभी मैंने आपको बताई है। आपको इन्वेस्ट करना है नहीं करना वो आपके ऊपर है, आप करना चाहते हैं तो इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो अभी हम आ चुके हैं उस न्यूज़ पर जिस कारण से हमें vedanta और हिंदुस्तान जिंक दोनों भागते हुए दिखाई दिए हैं। देखिए ये नोटिस आप देख सकते हैं vedanta का, और इधर है हिंदुस्तान जिंक limited. तो ये नोटिस जो है हिंदुस्तान जिंक का है, जो कि सब्सिडरी है हमारी vedanta की। और नीचे आप देखेंगे सब्जेक्ट जो है ये है आउटकम ऑफ बोर्ड मीटिंग, जो इनकी उन्नीस तारीख को बोर्ड मीटिंग हुई थी उन्नीस जनवरी को, मतलब आज, उसका आउटकम आया है। और ये क्या आउटकम है नीचे देखेंगे। देखिए तो यहाँ आप देख सकते हैं ये इसने जो है देखिए तेरह रुपये का डिविडेंड, जो कि इसका होता है 650% का डिविडेंड इसने अनाउंस किया है और पाँच हज़ार चार सौ तिरानवे करोड़ रुपए ये डिविडेंड में बांटने वाली है इस बार। और देखिए जब हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड तेरह रुपये का डिविडेंड दे रही है तो अगर हम पहले से ही देखें तो vedanta जो है इसके जस्ट डबल के आसपास हमें डिविडेंड देती है। और जो vedanta है इसका उनतीस जनवरी को रिजल्ट है, तो उनतीस जनवरी को vedanta का भी हमें डिविडेंड की घोषणा होते हुए दिखाई दे सकती है, जिस कारण से ये शेयर भागता हुआ दिखाई दिया है और इसका डिविडेंड 25 से 30 रुपये तक हमें मिल सकता है। इन्वेस्टर्स में जो चर्चा है वो यही है। और साथ ही साथ जो इसका कॉपर है, कॉपर की जो प्राइस है वो बढ़ी है 20% से, तो vedanta का जो रिजल्ट है वो भी अच्छा आने की उम्मीद है, जिस कारण इसके टारगेट भी चार सौ रुपये तक के दिए जा रहे हैं शॉर्ट टर्म में, और अभी चल रहा है तीन सौ तैंतीस रुपये जो ये आज है। मैंने आपको बताया था 280 से बता रहा हूँ कि इसको ख़रीद लीजिए, लेकिन कोई बात नहीं, अब भी मौका है। 400 के चार सौ के टारगेट अभी भी ईजिली ये दिखा सकता है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।